इस MP Police Constable के जो पेपर हो रहे हैं, उसमें मैथ के कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। अभी तक जितने शिफ्टों के एग्जाम हुए हैं, उन्हीं शिफ्टों के आधार पर मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, जिनका आने वाले शिफ्टों में एग्जाम है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, राहुल द्वारा प्राप्त किए गए अंक जो हैं सौ में से हैं, मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट जो है वो सौ नंबर का है। और आगे कहता है जो अंग्रेजी में पचासी, हिंदी में पचानवे, विज्ञान में बानवे, गणित में पचानवे। राहुल को परीक्षा में नब्बे प्रतिशत स्कोर करने के लिए सामाजिक विज्ञान में कितने अंक लाने होंगे? तो सबसे पहले तो हम लोग ये देख लेते हैं जो आपका टोटल सब सब्जेक्ट है वो कितने हैं। टोटल सब्जेक्ट देखिए, अंग्रेजी, हिंदी दो हो गए, विज्ञान, गणित चार ये हो गए और सामाजिक विज्ञान लास्ट में पांच सब्जेक्ट हो गए। और टोटल जो है पेपर वो कितने नंबर का है, हर पेपर सौ नंबर का, तो टोटल पूर्णांक कितना हो जाएगा पाँच सौ का। ओके, और उसे नब्बे प्रतिशत अंक स्कोर करना के लिए सामाजिक विज्ञान में कितने अंक लाने हैं, तो नब्बे परसेंट जब अंक लाने हैं तो हम लोग पाँच सौ का नब्बे प्रतिशत निकाल लेते हैं सबसे पहले। तो ये दो जीरो से दो जीरो कटेगा, पाँच में पैंतालीस, तो उसको जो है अंक कितने लाने, चार सौ पचास। सबसे पहले हम लोग जो चार सब्जेक्ट के अंक दिए उनको जोड़ लेते हैं। अंग्रेजी में कितने पचासी, हिंदी में कितने नाइन्टी फाइव और विज्ञान में कितने नाइन्टी टू और गणित में कितने नाइन्टी फाइव। इन चारों को जोड़ने पर हमें कितना मिलता है, इन चारों को जोड़ने पर हमें मिलता है तीन सौ सड़सठ अंक। अब पूछता है कि सामाजिक विज्ञान में कितने अंक लाने हैं, तो टोटल जो उसका पूर्णांक रहा होगा, मतलब अंक प्राप्त किए चार सौ पचास और चार विषयों का टोटल हो रहा तीन सौ सड़सठ, तो सामाजिक विज्ञान का आसानी से निकाल सकते हैं। तो चार सौ पचास में तीन सौ सड़सठ को घटा देते हैं तो आपका कितना आ जाता है तिरासी अंक। सामाजिक विज्ञान में कितने अंक मिले, तिरासी अंक। तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। सौ मीटर और एक सौ बीस लम, मीटर लंबी दो ट्रेनें समान दिशा में क्रमशः चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा और बावन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही हैं। पहली ट्रेन दूसरी ट्रेन को कितने समय में पार कर जाएगी? तो सबसे पहले तो ट्रेनों की जो लंबाइयाँ होंगी वो दोनों जुड़ जाएंगी। तो एल बराबर सौ मीटर एक है, एक है दूसरी एक सौ बीस मीटर, तो यहाँ से कितना आ जाएगा दो सौ बीस मीटर आ जाएगी टोटल लेंथ। अब देखिए चालें क्या हो जाएंगी, घट जाएंगी, क्योंकि यहाँ पर समान दिशा में दोनों ट्रेनें चल रही हैं। तो चौंसठ में से बावन घट जाएगा। पहली ट्रेन की चाल है चौंसठ, दूसरी की है बावन किलोमीटर प्रति घंटा। चूँकि आंसर आपका सेकंड में आ रहा है तो हम लोग चाल को जो किलोमीटर प्रति घंटा में निकलेगी उसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। चौंसठ में से बारह बावन जाएगा तो आपका आ जाएगा बारह किलोमीटर प्रति घंटा। इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, तो इसे तीन से काटते हैं, तीन चक्कू बारह और तीन छाक अठारह, ओके, अब इसे दो से काटते हैं, दो दूनी चार और दो तिया छः, ऊपर कितना आ जाएगा दस बट्टे, नीचे आ जाएगा तीन, तो दस बटे तीन मीटर प्रति सेकेंड, ये आपकी चाल आ जाएगी। पहली ट्रेन दूसरी ट्रेन को कितने समय में पार करेगी, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो यहाँ से टी बराबर क्या आ जाएगा, दूरी बटे चाल। दूरी कितनी है, लंबाई कितनी है 220 मीटर, चाल कितनी है दस बटा तीन, तीन जो है वो ऊपर चला जाएगा, तो 220 इंटू थ्री बटे में दस, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कटेगा, बाईस में तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो छाछठ सेकेंड आपका आंसर आ जाएगा। तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कहता है। रघु खादी भंडार से एक नेहरू कोट खरीदता है जिसका अंकित मूल्य कितना है एक सौ पचास रुपया। एम आर पी लिख लेते हैं कितना, एक सौ पचास रुपया। यदि उस पर बीस प्रतिशत छूट मिलती है, छूट, छूट का मूल्य बताना है। तो छूट किस पर दी जाती है, एम आर पी पे दी जाती है। डिस्काउंट किस पे दिया जाता है, एम आर पी पे। तो एक सौ पचास का बीस प्रतिशत निकाल लेते हैं तो हमें पता चल जाएगा कितनी छूट दी गई। और छूट का मूल्य भी पूछ रहे हैं तो एक सौ पचास का बीस प्रतिशत निकालेंगे तो एक सौ पचास गुणे बीस बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो कटा, एक जीरो से ये जीरो कटा, पंद्रह में दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा तीस रुपया, आपका छूट हो जाएगा। छूट मूल्य कितना हो गया, तीस रुपया। Option A is right answer. अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल सा है, देख लेते हैं। तीन बच्चों के पास बयासी कंचे हैं, टोटल कंचों की संख्या आपकी लिख लेते हैं, टोटल है एट्टी टू। आगे कहता है एलन और बेन के कंचों का अनुपात कितना है, दो अनुपात पाँच। एलन और बेन, इसको एलन को ए और बेन को वी, कितना अनुपात है रेशियो, दो अनुपात पाँच है। और अनुपात सी भी कर लेते हैं क्योंकि आगे बेन और क्रस के कंचों का अनुपात भी बता रहा है, तो नीचे कितना आ जाएगा तीन अनुपात चार। ओके, क्रस को सी मान लिया हम लोगों ने। अब देखिए जहाँ जहाँ जगह खाली उस पर हम लोग क्या करते हैं, कॉपी कर देते हैं। ये पाँच है, जगह खाली आगे पाँच कॉपी कर दिया। अब तीन के बगल में ये कॉपी खाली है तो तीन को यहाँ पर कॉपी कर दिया। अब मल्टीप्लाई कर देंगे, दो तीन छः ये हो गया, पाँच में तीन का मल्टीप्लाई किया पंद्रह, पाँच में चार का मल्टीप्लाई किया बीस। अब पूछ रहा है क्रस के पास कितने कंचे हैं। देखिए टोटल जो रेशियो क्रस का है वो बीस है और टोटल कंचों की संख्या है बयासी। तो क्रस का हम लोग रेशियो ऊपर रखेंगे और टोटल तीनों का रेशियो बटे में रख देंगे, तो बीस और पंद्रह कितना हो जाएगा पैंतीस, पैंतीस छः इकतालीस। ये आ जाएगा क्रस के कंचों का अनुपात। तो हम लोग क्रस के कंचे आ जाएंगे, तो इकतालीस से बयासी काटेंगे, दो बार कटेगा, दो का मल्टीप्लाई बीस में करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा चालीस। Option B is right answer. अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल सा है। एक स्कूल में विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी है, एक सौ पचास। टोटल विद्यार्थी हैं एक सौ पचास और इसमें लड़के व लड़कियां दोनों होंगी। उनका रेस, इनका अनुपात, इनका जो योग है कितना हो गया एक सौ पचास, लड़के और लड़कियों की संख्या का। आगे कहता है यदि लड़कों की संख्या है एक्स और यदि लड़कियों की लड़कियों लड़कियां जो हैं स्कूल की कुल संख्या का एक्स प्रतिशत हैं, तो लड़कियों की देखिए ये तो बॉयज़ हो गए और गर्ल्स का क्या हो जाएगा, कुल संख्या का एक्स प्रतिशत मतलब 150 का एक्स प्रतिशत मतलब एक्स बटे सौ। एक जीरो से एक जीरो कटा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस, तो लड़कियों की संख्या कितनी आ जाएगी, तीन एक्स बटे में दो, ये आ जाएगी। तो स्कूल में लड़कों की संख्या बतानी है, मतलब एक्स की वैल्यू बतानी है। तो टोटल हम लोगों को पता है संख्या कितनी है, मतलब लड़कों की संख्या प्लस लड़कियों की संख्या मतलब थ्री एक्स बटे दो, इनका योग हमें पता ही है कितना है, 150। तो हम लोग आसानी से एक्स की वैल्यू को अब निकाल सकते हैं। एलसीएम लेते हैं दो, तो ऊपर हो जाएगा पाँच एक्स बटे में दो, नीचे हो जाएगा एक सौ पचास ही हो जाएगा। पाँच से ये काटेंगे, पाँच तीन पंद्रह, और तीस में दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा साठ। तो लड़कों की संख्या कितनी आ गई साठ, तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा है। राजा एक किलोग्राम आलू पच्चीस रुपये में खरीद कर लाता है। एक के जी आलू का मूल्य कितना है, पच्चीस रुपये स्टार्टिंग में। फिर आगे कहता है अगले दिन आलू का मूल्य दस प्रतिशत प्रति किलोग्राम बढ़ गया, तो एक किलोग्राम आलू का नया मूल्य पूछ रहे हैं। स्टार्टिंग में मूल्य था पच्चीस रुपया और फिर दस प्रतिशत बढ़ गया, मतलब पच्चीस का दस प्रतिशत हम लोग निकाल लेंगे तो दस प्रतिशत बढ़ गया तो नया मूल्य आपका निकल आएगा। तो यहाँ पर पच्चीस प्लस एक जीरो से एक जीरो कटा, अब इसे पाँच से काटेंगे, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, तो ये हो जाएगा पाँच बटे दो। एलसीएम ले लेंगे दो, तो पचास प्लस पाँच बटे में दो, पचपन बटे दो आपका आ गया। इसको काटेंगे तो दो दूनी चार, फिर एक बचा तो सत्ते चौदह, दो पंजे दस, तो ये आ गया सत्ताईस पॉइंट फाइव ज़ीरो। ओके, तो option C is right answer. Question देख लेते हैं हम लोग। अमित, भानु और चिंटू दिए गए क्रम के अनुसार भाई हैं। आगे कहता है भानु की आयु चिंटू से दोगुनी है, जबकि अमित भानु से दो साल बड़ा है। अमित जो भानु से दो साल बड़ा है। देखिए आगे कहते हैं, स्टार्टिंग में कहता है भानु की आयु चिंटू से दोगुनी है। अगर चिंटू की आयु को हम लोग एक्स मान लें तो भानु की आयु कितनी हो जाएगी, टू एक्स। ये हो जाएगी चिंटू की आयु, ये हो जाएगी भानु की आयु। आगे कहता है जबकि अमित जो है भानु से दो साल बड़ा है, तो अमित की कितनी हो जाएगी, दो साल बड़ा है भानु से, तो टू एक्स प्लस टू हो जाएगी अमित की आयु। यदि उनकी आयु का योग जो है सैंतीस है तो अमित की आयु बतानी है। अमित की आयु मतलब two x plus two x two की वैल्यू बतानी है। इन तीनों का योग पता ही हमें, x plus two x plus two x plus two, इनका योग कितना है थर्टी सेवन। अब देखिए एक एक्स टू एक्स मतलब थ्री एक्स, फिर five x, five x plus two बराबर सैंतीस। पक्षांतर करेंगे तो उधर जाएगा तो पैंतीस हो जाएगा, तो फाइव एक्स बराबर पैंतीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स बराबर सात आ जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस।
तो हम लोग अमित की आयु आसानी से निकाल सकते हैं। तो कितनी है, टू एक्स प्लस टू है, तो ये हो जाएगा टू गुणे सात प्लस टू, तो चौदह प्लस टू मतलब आपका आ जाएगा सोलह, सोलह वर्ष आपका आ जाएगा। विभिन्न विषयों में किरण तैंतालीस, उनतालीस, इक्यावन, सैंतीस, उनतालीस और उनचास अंक प्राप्त हुए, इनका औसत क्या होगा? एवरेज बराबर क्या होता है, पदों का योगफल बटे पदों की संख्या। पदों का योग जोड़ देते हैं, तैंतालीस प्लस उनतालीस प्लस इक्यावन प्लस सैंतीस फिर प्लस उनतालीस प्लस उनचास बटे पदों की संख्या। संख्या कितनी है, देखिए एक है, दो, तीन, चार, पाँच और छः, बटे में छः आ जाएगा। ऊपर जोड़ने पर आपका कितना आ जाएगा, दो सौ अट्ठावन बटे नीचे छः आ जाएगा। काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, forty three. Option B is right answer. अगला है ए किसी काम को बारह दिन में करता है, तो ए का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, एक बटे बारह है। बी उसी काम को पंद्रह दिन में करता है, तो बी का एक दिन का काम कितना आ जाएगा, एक बटे पंद्रह। तो दोनों का एक दिन का काम निकाल लेते हैं सबसे पहले, ए प्लस बी मतलब एक बटे बारह प्लस एक बटे पंद्रह हो गया आपका। तो बारह और पंद्रह का एलसीएम कितना होगा, सबसे पहले तो एलसीएम निकालना सीख लो। सबसे पहले एलसीएम निकाल लेते हैं। तीन से काटेंगे तीन चक्कू बारह, तीन पाँच पंद्रह, दो से काटा दो दूनी चार और एक पाँच, फिर दो से काटा एक और पाँच, फिर पाँच से काटेंगे तो पाँच। जो आपके फैक्टर है इनका मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह पंजे साठ, तो टोटल आपका हो जाएगा साठ एलसीएम हो जाएगा। तो पाँच ऊपर आ जाएगा, पंद्रह चक्कू साठ, ये चार हो, ये हो जाएगा, तो नौ बटे साठ आपका आ जाएगा ये एक दिन का काम। तो दोनों मिलकर कितना काम करेंगे, कितने दिनों में करेंगे, तो एक बटे नौ बटे साठ हो जाएगा आपका। साठ ऊपर चला जाएगा तो साठ बटे नौ आ जाएगा। इसको काट देते हैं तीन से, तीन तिरका नौ, तीन दूनी छः, तो बीस बटे तीन आपका आ गया ये। बीस में तीन का डिवाइड करेंगे तो तीन छः अठारह, छः सही दो बटा तीन आपका आंसर आ जाएगा। छः बटा दो सही, छः सही दो बटा तीन दिन हो जाएगा। तो option A is right answer. और अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का अनुपात है तीन अनुपात पाँच, यदि प्रत्येक संख्या में दस जोड़ा जाए तो नया अनुपात पाँच अनुपात सात हो जाता है। तो नई संख्याएं बतानी है, संख्याएं बतानी है आपको। पहली संख्या को थ्री एक्स मान लिया, दूसरी संख्या को पाँच एक्स, और दोनों में जोड़ दिया जाता है दस दस, तो थ्री एक्स प्लस दस और बटे में फाइव एक्स प्लस दस, तो नया रेशियो क्या हो जाता है पाँच अनुपात है सात। तो हमें थ्री एक्स और पाँच एक्स की वैल्यू बतानी है, थ्री एक्स और पाँच एक्स की वैल्यू बतानी है। तो हम लोग सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करके एक्स की वैल्यू को निकालते हैं। साथ में सात का मल्टीप्लाई थ्री एक्स और दस में करेंगे तो सात यहाँ इक्कीस प्लस सत्तर, पाँच का मल्टीप्लाई पाँच एक्स प्लस दस में करेंगे तो पचम पच्चीस एक्स प्लस पचास, तो देखिए गाइस, इक्कीस एक्स उधर जाएगा तो पाँच एक्स हो जाएगा और पचास इधर आएगा तो आपका कितना बचेगा बीस। इसको काटेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच चक्कू बीस, चार आ गई। तो थ्री एक्स की वैल्यू कितनी होगी, थ्री इंटू फोर मतलब बारह, और पाँच एक्स की वैल्यू कितनी होगी, पाँच इंटू चार मतलब बीस, तो बारह कामा बीस हो जाएगा। तो option C is right answer. इसका लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 150 मीटर एक लंबी ट्रेन जो कि सबसे पहले लेंथ देख लेते हैं कितनी है, 150 मीटर, 450 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। चाल बराबर क्या है, 450 किलोमीटर। इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो आप क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई। ओके, तो हम लोग कर लेते हैं इसको। सबसे पहले काटते हैं तीन छः अठारह, तीन से काटेंगे, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह और एक ज़ीरो। फिर तीन से काटेंगे दो बार कटा, अब फिर तीन से एक सौ पचास काटेंगे, तीन पाँच पंद्रह पचास बार हो गया। अब दो से ये पचास काटेंगे तो पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस में पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस मीटर पर सेकेंड, ये आपका आ गया। तो हमसे टाइम पूछ रहा है, तो टाइम बराबर क्या हो जाएगा, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, तो समय बराबर क्या होगा, दूरी बटे चाल। दूरी कितनी है एक सौ पचास, चाल कितनी है पच्चीस, चाल है एक सौ पच्चीस। ओके, तो ये आपका आ गया। एक सौ पच्चीस से एक सौ पचास काटेंगे। सबसे पहले ऊपर आपकी दूरी आपकी थी एक सौ पचास मीटर, कितनी थी एक सौ पचास मीटर, और आगे भी दूरी है, देखिए सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को भी पार कर रही, तो दूरी टोटल जुड़ जाती है। तो एक सौ पचास में सौ और जोड़ देंगे तो ढाई सौ हो जाएगा। तो एक सौ पच्चीस से दो ढाई सौ काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, दो। तो ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।